हेलो फ्रेंड्स वेलकम चुपाइज बिडिन है आज हम पढ़ेंगे प्रकृत की क्लाश इनको चल है तो कल है क्वेशन नमबर फर्स्ट है प्रस्णों की इसर लिए प्रकार की विवस्था को प्याओ कहा जाता है क्यारी बच्चों आपको समस्था गया होगा प्याओ क्याओ होता है क्वेशन नमबर फर्सट है खेती के लिए खेती के लिए चाई की अवश्था क्यों पढ़ती है तरहे फसलों के अच्छे उत्पादन के लिए उचित समय पर चाई की अवश्यक्ता पढ़ती है तो कि यदि समय पर फसलों की सिचाई ना की जाए तो फसले भूख जाती हैं और अन्न का उत्पादन कम हो जाता है तो सिचाई जो है यानि फसल को जो हम पानी देते हैं सिचाई कहते हैं पादन मतलब पैदावार पैदावार कम हो जाएगा ये सिचाई तो बहुत ही जरूरी है जाहे चाई के लिए किन किन साधनों का प्रियोग किया जाता है जातर है चाई के लिए तालाब वा नदी नहे तथा नलकूप आधी साधनों का प्रियोग किया जाता है आपने देखा होगा होती है आपर नदी या नहे नलकूप या तालाब जरूर होता है और नहीं देखा है तो जरूर देखें इस ठीज को इतालाप हुआ नदी ने तलकू अपो खेतो पास पास या कहीं लिए जिससे उनको सिचाई के लिए पानी उपलब्द होता है नेक्स क्वेशन है हाँ, मीगत जल की कमी के कारण लिखे मीगत पता होना चाहिए जमीन के अंदर जो पानी है, इस पानी को हम समठ सिबल से नल से इकोवों से निकालते हैं उस पानी में चल की कमी हो रही है कारण क्या है जल की कमी के निमन लिखित कारण है तक है जनजन्ग्धा प्रदी की कारण खुजल की बढ़ती पांग चाई एवम और धोगिक कारियों के लिए प्राचीन साथनों का रख रखाव ना होना खरेलू कारियों के लिए पंप से जमीन के अंदर से अधिक पानी निकालना पानी की सुष्ट है कम लेकिन निकाल रहे हैं जादा बर्सा के जल को एकत्रित ना करना बारिस बहुत ज़्यादा हो जाती है वो पूरा पानी बेस्ट हो जाता है उस पानी पोस्ट कर पाते हैं और वो पानी गंदे पानी में मिल जाता है ये सारे कारण हैं भूमी गत्जल की वेल्प कर रहा हो पसंद आ रहा हो तो लाइक कर दे और तो सब्सक्राइब जल कर लिया है या है गत्जल की पुनरभर्ड की विदी कौन कौन भूमी के नीचे जल है उसको हम पुनरभरड की पुना कैसे बहरा है या कोन कौन सी पुनरभर्ड की विदी बहरा है तालाबों में पहला है तालाबों में बरसा के जल को इकुक्स करना उस्रा है च्छत से प्राप्त बर्सा कर लेंगे हैं कि जल को पाइप के माध्यम से खट्थ। गड़ों में इखटा करना उप्योंक के बाद गिंदेवाले पानी को पुनर-भर्रों हमें मदद करते हैं, हमें उसे किस्ट नहीं करना है, हमें उसे कैसे करना है, किस चीज़ करना है, पता कि या आपके घर या इसकूर के आसपास तालाव, पुवा या वावडी बने, देखनी जाएं और पता करें, आपका काम है, आपको करना होगा प्यारे बच्चो, इसका पानी सूख तो नहीं गया है, तो किस चारण से सूख गया है, प्यारे बच्चो, आपको आपके, आपके यहां पर तालाव है, या वावडी है, उसके पारे में लिखना है, और अगर आपको कोई उत्तर समझ नहीं आता है, तब आप इस उत्तर को लिख समझे, लेकिन एक सही उत्तर को ही होगा, जब आप खुद से अपने गाउं में ज चास बर्स पुराना है, जिसे ग्राम प्रधान ने बन बाया था, इसका पानी गंदा है, लेकिन यहां हुआ हुआ नहीं, या पानी तो है, उस तालाव में लिखना है, कैसा है, गंदा है, यहां फूर ग्राम लगा लीजिएगा, इस तरीके से इस क्वेशन को कर लेंगा, लास क्वेशन है, आपके आसपास, यह आप जहां कहते हैं, उसके आसपास सिचाई के लिए जल कहां से प्राप्त होता है, उनके चित्र दिये गए बॉक्स में बनाएं और उनके नाम भी लिए, ठीक है, तो बनाएंगे उनकी चित प्यारा से जित्र में लाई हूं, सोर्सिस ओव वटर, पानी हमें कहां कहां से मिलता है, तो एक तो हमें डल से मिलता है, इसमें अंग्रेजी में लिखा है, तो आप हिंदी में भी लिख ले, डल से मिलता है, तालाब से मिलता है, तालाब, बरसा से मिलता है, यह ना कुआ से से मिलता है, लेड़ पंप से मिलता है, और नदी से मिलता है, इंग्लिस में लिखा हुआ है, मैं हिंदी में और लिख दिया, ताकि आपको आसानी रहे, यह हमारे sources of water हैं, जो हमें चाहिए के हैं, या तो नलों से, या तालाबों से, या बरसा के पानी से, या कुगा से, या हैड़ पंप से, जो लोकेशन पर डिपेंड करता है, कि आपकी खेती कहां पर हो रही है, या आपकी खेती, अगर इसकी जगे पर हो रही है, या पर वारि लाना पड़ता है, या प्यारी वच्चों, तो आपके आस पास चाहिए कि जो भी साधन अभी लेबिल हों, उपलब्द हों, उन्हीं को इसमें दिखकर बना ले, नहीं तो आप सारे भी बना सकते हैं, कि ये, जादा तर सभी जगे पर ये वाले साधन अभी लेबिल, यानि कि उपलब्द रहते हैं, ठीक है, या ही ये वाला चैप्टर हमें तुरा पढ़ लिया है, वीडियो रदद की है, हेल्प की है, तो प्लीज हमें सपोर्ट करें, चैनल को स्ट्राइब करें, वीडियो को स्ट्राइब करें, चलो मिलेंगे, चैप्टर नम्रों 14 में, बाए ब करेंगे दो